पिछले कुछ दिनों में हमने बहुत सारे सवाल देखे हैं आपके Telegram Group पे और कमेंट सेक्शन में, जिसमें एक ही सवाल था कि उनतीस तारीख का paper होगा या नहीं, तीस तारीख का paper होगा या नहीं। बावजूद इसके कि हमने एक video पब्लिश कर दी है, पोस्ट डाल दी है, सबको बता दिया है, उसके बावजूद ये सवाल सुनने को मिल रहा है। और अभी भी, कल भी ये चीज़ रिपीट हुई और आज भी रिपीट हो रही है। तो जहाँ पे ये चीज़ कमी आ रही है, वो चीज़ को देखते हुए हमने एक ये video बनाई है, तो थोड़ा सा इसमें क्लियर करेंगे जिससे आपके doubt थोड़े क्लियर हो जाएं। तो पहली चीज़, उनतीस और तीस तारीख का paper पोस्टपोन है। पोस्टपोन से मतलब है ये नौ और दस तारीख को होगा। इसके अलावा और भी जो डाउट्स होंगे आपके मन में, और एक उस बच्चों के मन में होते हैं जिसको जानकारी है ccs university के बारे में और ख़ुद से वो notice चेक कर लेते हैं, ठीक है, तो उनको एक थोड़ी सी दिक्कत आती है कि क्योंकि आपको पता है कि ccs university क्या करती है, एक scheme उसने जारी कर दी। उस scheme scheme को जारी करने के बाद कुछ टाइम बाद कुछ कारणों की वजह से कुछ paper जो है बीच में से हटा देती है, नई डेट आती है। इसलिए हर वो बच्चा भी कंफ्यूज रहता है जिसे जानकारी है और उसे लगता है कि भाई क्या ऐसा तो नहीं कि आज का paper का कोई notice आ गया था बीच में, क्योंकि notice एक दिन में छः सात notice यूनिवर्सिटी डालती है और हर notice को ऐसे चेक कर पाना पॉसिबल नहीं हो सकता। तो इस video में यही चीज़ें बताएंगे कि 26 तारीख को ccs university ने एक date sheet जारी की थी जो कि आपके सामने है। अभी इसमें से paper हो चुके हैं और कुछ paper होने बाकी हैं। तो फ़िलहाल कौन से ऐसे paper हैं जो कि इसमें से change हुए हैं, ठीक है, वो सब चीज़ें हम इसमें देखेंगे। तो पहली चीज़ आपका उनतीस तीस तारीख का हमने बता दिया, उनतीस का नौ अगस्त को होगा और तीस तारीख का आपका दस अगस्त को होगा paper. उनतीस और तीस ब्लैंक है, इसमें कोई चीज़ नहीं होनी है, कुछ भी नहीं होना है, जिसका भी paper है। फिर बच्चे पूछते हैं इसके सवाल में, इसके सवाल में हमसे कि मेरी ये क्लास है, मेरी वो क्लास है। तो भाई हम सीधी सी बात है ये बोलते हैं कि भाई जब कॉलेज ही बंद रहेगा तो किसका paper होगा। तो उनतीस और तीस तारीख को कोई paper नहीं है, ठीक है। फिर भी doubt हो तो आप कॉलेज में अपने पूछ सकते हो, लेकिन अभी अगर आपका छब्बीस तारीख वाली scheme में कोई paper है, इस वाली scheme की हम बात कर रहे हैं, तो इसमें अगर कोई आपका paper है तो वो पोस्टपोन है आपका, वो आज का paper होगा छब्बीस तारीख, मतलब आज का जो paper है उनतीस तारीख का वो होगा नौ अगस्त को, और तीस तारीख का जो paper है वो होगा दस अगस्त को। तो ये चीज़ हो गई। और हमने जो Website है हमारी उस पर हम रेगुलर अपडेट करते हैं। ये थोड़ी देर पहले हमने Website अपडेट की है। अभी एक चीज़ देखें इस पर, तो इस पर एक चीज़ कल वाली जो मतलब कल जो notice आए थे, छः सात notice आए थे, उसमें से एक notice जो था काम का था, आ, हमने सोचा इसके साथ वो बता देंगे वो भी चीज़ है। तो लो स्टूडेंट्स के बारे में हमने Website पर सबसे ऊपर वो डाल दिया है। आप जो ऑनलाइन paper देना चाहते हो वो यहाँ से दे सकते हो, क्लिक करके आपसे रोल नंबर पूछेगा और आपकी डेट ऑफ बर्थ।
उसके बाद परीक्षा शुरू होने के आधे घंटे बाद किसी परीक्षार्थी को ऑनलाइन लॉगिन की अनुमति नहीं होगी। आप अगर परीक्षा स्टार्ट मतलब परीक्षा जब स्टार्ट होगी उससे आधे घंटे पहले लॉगिन कर सकते हो। अगर आपने लॉगिन नहीं किया फिर आपको लॉगिन की अनुमति नहीं होगी। आपको सिंपली एक एडमिट कार्ड निकाल के आपका जहाँ पे सेंटर आ रहा होगा वहाँ पे जाके चेक दे देना है paper. हमने ये चीज़ें भी पिछली video में किसी video में कवर कर ली थी। जब आप ऑनलाइन paper दे रहे होंगे तो ये नंबर आप सेव करके रखना, नोट करके रखना। अगर किसी भी तरीके की कोई दिक्कत होती है टेक्निकल तो आप इस नंबर पे कॉल करके बोल सकते हो। मान के चलो आपकी टाइमिंग रुक जाए वहाँ पे या कोई भी दिक्कत हो जाए, ये आपकी हेल्प करेंगे, ठीक है। और आपका भाई जो था ये रहा आपका चौधरी चरण सिंह यूनिवर्सिटी में जिनकी परीक्षाएं उनतीस और 30 जुलाई को थी, वो परीक्षाएं अब 9 और 10 अगस्त को आयोजित की जाएंगी, जिसका ऑफिशियल notice Website पर आ चुका है। एक जो अपडेट हुआ है वो यही है उनतीस और 30 तारीख वाला। अगली स्लाइड में ये लिखा हुआ है बी ए जीरो ग्यारह, जीरो बारह और जीरो तेरह अब हर बार की तरह एक ही दिन में ना होकर दो अलग-अलग दिन में होंगे। जीरो ग्यारह पहले की तरह चार अगस्त को ही होगा जैसे कि था, और जीरो बारह और जीरो तेरह की डेट बदल दी गई है, जो अगले दिन होगा उसके paper पाँच अगस्त को होगा। ऑफिशियल अपडेट के लिए इस लाइन को टच करें, मतलब हमने वेबसाइट पे इस तरीके से डिज़ाइन करी है वेबसाइट की, उन्हीं में ऑफिशियल notice मिल जाएगा आपको। अगर आपको ऑफिशियल notice की ज़रूरत है कि भाई ये ऐसा लिखा कहाँ है, कौन सा notice है बहुत से बच्चे हुए, तो इस लाइन को टच कर दें। आपके आपसे जैसे ccs university की वेबसाइट पे जब कोई notice क्लिक करते हैं तो वहाँ पे कैप्चा पूछा जाता है और फिर notice खुल जाता है, तो इस तरीके से खुल जाएगा, ठीक है। अभी ये सारी अपडेट है अभी तक की जो इम्पोर्टेंट अपडेट है हमने इस पर लगाई है। इसके अलावा अगर आप ऑफिशियल अपडेट यहाँ पे देखोगे तो ये है आपका चार अगस्त को था फाउंडेशन कोर्स का हिंदी, इंग्लिश और Sanskrit zero one one, zero one two, zero one three. तो ये चार अगस्त को थे। ये सिर्फ बीए के लिए है। कुछ बच्चे बोल रहे हैं बीकॉम का और कुछ बीएससी का, तो बस बीकॉम के लिए change हुआ है, ठीक है। उसके लिए एक notice आ गया था कि चार अगस्त का चार अगस्त को है। अगर जीरो इलेवन है आपका, हिंदी में आप paper दोगे तो चार का चार को ही है, लेकिन अगर आप इंग्लिश या संस्कृत में paper दो, दोगे तो वो चार अगस्त को ना हो कि आप पाँच अगस्त को है, ठीक है। Zero one two, zero one three. ये वेबसाइट है OnlineFormInfo dot com, इसे जाके चेक कर लेना, क्योंकि इस पर सारी अपडेट हम जितनी भी हमें पता चलती है यहाँ पे डाल देते हैं। और जिन चीज़ों में ज़्यादा कन्फ्यूज़न होता है, ज़्यादा रिपीटेड क्वेश्चंस आते हैं टेलीग्राम वगैरह पे, हम यहीं पे वो चीज़ पोस्ट करते हैं। तो इस जो ये छब्बीस तारीख वाली scheme थी, इसमें सबसे पहली चीज़ तो उनतीस और तीस तारीख का पोस्टपोन है, कोई paper नहीं है आज और कल। आज का आपका नौ अगस्त को और कल का आपका दस अगस्त को होगा, ठीक है। अगर कोई भी बदलाव हुआ तो इसी वेबसाइट पे आपको बताया जाएगा कि ये चीज़ बदलाव हुई है इसमें, ठीक है। दूसरी चीज़ ज़ीरो इलेवन, ज़ीरो ट्वेल्व और ज़ीरो थर्टीन में से ज़ीरो इलेवन चार का ही है और ज़ीरो ट्वेल्व और ज़ीरो थर्टीन आपका पाँच तारीख को है, बस बीए के लिए। बस दो चीज़ें उसमें change हुई हैं। इसके अलावा लास्ट में बस यही बताएंगे कि अगर इस video को बनाने के बाद कोई भी अपडेट आई कि इसमें scheme में एक ये भी change हो गया, तो उसकी या तो हम नई video डाल देंगे या फिर इस video के डिस्क्रिप्शन में या फिर कमेंट बॉक्स में हम लिख देंगे, या फिर आप जो बच्चे इस video को देख रहे हो अगर आपको कुछ अलग से पता चलता है तो इस video को कमेंट में आप लिखना, हम उस कमेंट को हमें लगा कि भाई सभी के लिए ज़रूरी है, हम उसको पिन कर देंगे, ठीक है। तो बस ये अपडेट थी, बहुत सारे बच्चे कन्फ्यूजन थे, कंफ्यूज थे, तो बस यही अपडेट थी। बाकी कोई भी आपका सवाल हो तो कमेंट करना, कोशिश करेंगे जितना जल्दी हो सके उसको रिप्लाई करने की। video के डिस्क्रिप्शन में Telegram Group के लिंक है, जाके ज्वाइन कर लो, क्योंकि जैसा भी notice वहाँ पे आता है ज़रूरी या फिर जैसा भी notice ccs university डालती है वहाँ पे सबसे पहले पब्लिश कर दिया जाता है। हम तो ये चीज़ देखते हैं कि उसकी video बनाने लायक है वो notice या नहीं, लेकिन वहाँ पे आपको सारी चीज़ें मिल जाएंगी, ठीक है। तो बस ये अपडेट थी, और अगर आपका कोई सवाल हो तो कमेंट करना।